नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Indian technical institute पर। तो दोस्तों यहाँ पर जो है CITS या फिर CTI जो है जिसको बोलते हैं यहाँ पे, उसके एग्ज़ाम से रिगार्डिंग जो है एक बहुत ही बढ़िया अपडेट आई है। तो आप देख सकते हो साथ में एडवर्टाइजमेंट जो दिया हुआ है उसके अंदर आपको दिया होगा कि आपके कितने तारीख को कौन-कौन से एग्ज़ाम है, यानी कि आपके पूरे के पूरे परीक्षा की जो टाइम टेबल है वो आपका अपडेट कर दिया गया दोस्तों। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको कंप्लीट बताने वाला हूं कि कौन सी कौन सी तारीख को कौन कौन सा पेपर है। तो आप सभी इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इसी तरह की अपडेट जो है वो आपको इसी चैनल के ऊपर मिलती रहती है। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर दिया गया है सबसे पहले जो है ये कितने तारीख को अपडेट आई है, तो यहाँ पर दिया गया है तेईस तारीख, यानी कि तेईस तारीख को अपडेट आई है। ये दो दिन ही हुए हैं इसको आए हुए। और अभी जो है ये एग्ज़ाम जो आप देख सकते हो नवंबर 2021, यानी कि नवंबर 2021 के अंदर एग्ज़ाम होने हैं। और नवंबर 2021 के अंदर एग्ज़ाम होने के लिए इन्होंने जो है टाइम टेबल जारी किया, जिसके लिए आप देखिए कितने तारीख से पेपर स्टार्ट है। तो 22 तारीख से, यानी कि 22 नवंबर से आपके पेपर स्टार्ट है, जिसके लिए टाइम क्या रहेगा, 10 बजे का टाइम रहेगा। और इसके अंदर अगर मैं बात करूं सबसे पहले जो ऑफलाइन पेपर है उसकी बात करते हैं, तो ऑफलाइन पेपर के लिए देखिए दो सिस्टम दे रखे हैं, पहला एनुअल सिस्टम दे रखा है और दूसरा सेमेस्टर सिस्टम दे रखा है। एनुअल सिस्टम के अंदर यहाँ पर आपको जो है इंजीनियरिंग और नॉन इंजीनियरिंग ट्रेड के बारे में दे रखा है और पेपर कौन-कौन से होने हैं, तो engineering drawing, vocational science, calculation, practical, soft skill, इसके अलावा इंजीनियरिंग कम्युनिकेशन, सॉफ्ट स्किल, इनके जो प्रैक्टिकल है वो आपके यहाँ पर जो है अभी होने हैं दोस्तों। और यहाँ पर अगर बात करें इंजीनियरिंग ट्रेड और नॉन इंजीनियरिंग ट्रेड के लिए, तो यहाँ पर आपका जो है सेमेस्टर सिस्टम के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर का पेपर है, सेकंड सेमेस्टर के लिए कोई भी पेपर नहीं है। तो फर्स्ट सेमेस्टर में आपका इंजीनियरिंग ड्राइंग है, वोकेशनल साइंस है, कैलकुलेशन है, प्रैक्टिकल सॉफ्ट स्किल है, इंजीनियरिंग कम्युनिकेशन का प्रैक्टिकल है। तो इतने यहाँ पर जो है आपके पेपर ऑफलाइन होने हैं। तो ऑफलाइन के लिए आपका ये शेड्यूल दिया गया दोस्तों। और अगर इसी के साथ में मैं बात करूं कि आपके जो है और कौन-कौन से पेपर जो है ऑनलाइन होने हैं, तो कौन-कौन से पेपर ऑनलाइन होने हैं, तो देखिए तेईस से लेकर सत्ताईस तारीख तक, तेईस से लेकर सत्ताईस तारीख तक आपकी जो है ऑनलाइन पेपर की डेट रहेगी, जिसके अंदर सीबीटी एग्ज़ाम रहेंगे। और सीबीटी एग्ज़ाम के लिए आप देखिए कौन-कौन से पेपर है, तो यहाँ पर पूरे के पूरे आपको पेपर दे रखे हैं कि कौन-कौन से पेपर सीबीटी रहेंगे। तो सीबीटी के लिए देखिए यहाँ पर जो है थियोरेटिकली सब्जेक्ट रहेंगे, जिसमें आपका ट्रेड theory है, ट्रेड स्किल है, वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस है, वर्कशॉप कैलकुलेशन है, वोकेशनल साइंस कैलकुलेशन है, सॉफ्ट स्किल है, engineering communication and training methodology है। इतने पेपर जो है वो आपके रहेंगे, वो भी आपके ऑनलाइन रहेंगे, यानी कि सीबीटी रहेंगे। अब इसके अंदर जो है आपका ADMIT CARD देखिए इन्होंने सीधा सिंपल बोल दिया कि ADMIT CARD जो है वो आपका जारी कर दिया जाएगा एग्ज़ाम से पहले, वो भी W W dot Nimmi online admission dot in की जो साइट है इनकी, इसके ऊपर जारी कर दिया जाएगा दोस्तों। अब इसके बाद में अगर मैं बात करूं तो इसके अलावा जो है आपके कौन-कौन से पेपर जो है होने हैं, तो यहाँ पर जो है देखिए आगे जो है आपके टाइम दे रखा है उनतीस तीस एक जो है एक दो तीन चार। तो इसके अंदर आपका ट्रेड जो है प्रैक्टिकल है ट्रेनिंग मेथोलॉजी का, तो जिसके लिए आपकी अलग-अलग पेपर है वो आपके दे रखे हैं, ट्रेड प्रैक्टिकल और ट्रेड प्रैक्टिकल ट्रेनिंग मेथोलॉजी। तो इनके लिए आपकी अलग-अलग डेट रहेगी, उस डेट के अकॉर्डिंग आपका पेपर हो सकता है कब से कब तक, तो उनतीस तारीख से लेकर चार दिसंबर तक, यानी कि उनतीस मार्च से चार दिसंबर के बीच में आपका प्रैक्टिकल रहेगा, ट्रेड प्रैक्टिकल और ट्रेनिंग मेथोलॉजी जो होता है उसका। और अगर सीबीटी एग्जाम की बात करें तो तेईस तारीख से लेकर सत्ताईस तारीख के बीच में रहेगा। और अगर अपने बात करें जो आपका ऑफलाइन पेपर होना है ड्राइंग वगैरह का, तो वो आपका बाईस नवंबर को रहेगा। तो ये सभी जो है आप सभी के लिए अपडेट थी। और इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर देखिए लंच ब्रेक दे रखा है एक बजे से लेकर एक तीस तक, वो भी ओनली प्रैक्टिकल एग्ज़ाम के अंदर रहेगा तीस मिनट का, ठीक है ना। तो तीस मिनट का आपको प्रैक्टिकल एग्ज़ाम के अंदर एक जो है ब्रेक मिलेगा, बाकी जो है सभी के अंदर कोई भी आपको जो है लंच टाइम नहीं मिलेगा दोस्तों, क्योंकि आपको पता है जो आपका प्रैक्टिकल होता है वो लगभग आठ घंटे का होता है, तो आठ घंटे के पेपर के अंदर बीच में आपको रेस्ट दिया जाता है आधे घंटे तक। अब ये जो थी ये आप सभी के लिए जो है बहुत ही बढ़िया अपडेट थी, क्योंकि काफ़ी समय से जो है बच्चे इंतज़ार कर रहे हैं कि उनका जो पेपर है वो कब होगा। तो पेपर के लिए शेड्यूल आपका आ गया है और मैं चाहूँगा कि सारे के सारे बच्चे अच्छे से पेपर दें और पास हो सके। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए और नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट कीजिए अगर कोई भी आपको समस्या आती है तो उसके रिगार्डिंग। और बाकी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए दोस्तों, क्योंकि सब्सक्राइब करने का कुछ नहीं लगता, इससे हमारा थोड़ी सा मोटिवेशन बढ़ता है और दूसरा जो है आप तक जो है अच्छी जो न्यूज़ है वो पहुंचती है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत दोस्तों।